देखिए मित्रों, प्रेगनेंसी के दौरान सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि गर्भ में शिशु का वजन बढ़ रहा है कि नहीं। सात, आठ और नौ महीने में शिशु का वजन तेज़ी से बढ़ता है। तो मित्रों, आप लोग ये बताइए पहले कि आप लोग कैसे हैं। आप लोग आशा करती हूँ कि अच्छे होंगे। अगर आप लोग अच्छे हैं तो अच्छे हैं। मित्रों, अगर हमारा वीडियो आपको अच्छा लगा तो आप वीडियो के अंत में हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करके जाइएगा और कमेंट में लिख के बता के जाइएगा कि आपको हमारा वीडियो कैसा लगा। तो मित्रों, ये वज़न बढ़कर ढाई किलो से साढ़े तीन के जी तक होता है। किसी किसी महिलाओं का साढ़े तीन किलो का बच्चा भी हो जाता है। डिलीवरी के वक्त अगर आपका, आपके शिशु का वज़न नॉर्मली ढाई के जी से कम है तो आपको खतरा हो सकता है। तो ऐसा क्या करें जिससे शिशु का वज़न तेज़ी से बढ़े? यदि आपके सोनोग्राफी रिपोर्ट में शिशु का वज़न कम आया है तो आप अपनी डाइट से आखिरी के तीन महीने में शिशु का वज़न बढ़ा सकती हैं। देखिए मित्रों, आप इस समय अपनी डाइट पे ज़्यादा ध्यान दें। अगर आपके शिशु का वज़न कम है तो, अगर ठीक ठाक है तब तो कोई बात नहीं। अगर आपको डॉक्टर ने बता दिया है कि आपके शिशु का वज़न कम है तो आप अपने डाइट में बहुत ज़्यादा ख्याल और केयर करें, क्योंकि आप जो आप खाएंगी उसी से आपके बच्चे का वज़न बढ़ेगा। अगर आप हेल्दी आहार लेंगी तो आपका बच्चा भी अंदर हेल्दी रहेगा। अगर आप हेल्दी नहीं रहेंगी तो आपके बच्चे को हेल्दी कोई नहीं कर सकता, डॉक्टर भी नहीं कर सकते। ये आपके ऊपर ही निर्भर है। तो चलिए बात करते हैं। सबसे पहला सुपर फूड है कि आप दूध, दही, पनीर, अंडा। आप जी हाँ दोस्तों, क्योंकि दूध और दही से बनी चीज़ों को सुपर फूड माना गया है और इसमें भरपूर मात्रा में प्रोटीन होता है, इसलिए आपको अपने डाइट में इसे शामिल करना बहुत ज़रूरी होता है। दूसरा है ग्रीन वेजिटेबल और दालें। तो देखिए मित्रों, आपको सब्जियां, हरी पत्तेदार और दालों को ज़रूर खाना चाहिए, क्योंकि इसमें भरपूर मात्रा में प्रोटीन, आयरन, कैल्शियम मिलता है। अगर आप इसे नहीं खाएंगी तो आपका बच्चे का वज़न बिल्कुल भी नहीं बढ़ेगा, क्योंकि आपको इस समय हर दाल को खाना चाहिए। कितनी महिलाएं ये होती हैं कि प्रेगनेंसी के वक्त दाल को नहीं खाती हैं, लेकिन आपको हर दाल, अरहर अरहर का दाल हो गया या फिर मूंग का दाल हो गया, हर दाल आपको खाना है और हर पत्तेदार सब्जी। अब तो विंटर का समय आ गया है, आप विंटर के सीज़न में हर सब्जी मिलती है, तो आप हर पत्तेदार मेथी, पालक, गोभी, गाजर, हर चीज़ आप खाइए, जिससे आपके बच्चे का वज़न तेज़ी से बढ़े। अगर आप नॉनवेज खाती हैं तो अपने खाने में चिकन, मछली ज़रूर शामिल करें, क्योंकि इसमें भी बहुत ज़्यादा मात्रा में प्रोटीन मिलता है और इसे आप ज़रूर खाएं। इसके बाद बात करते हैं स्प्राउट्स अनाज के बारे में। तो आप सुबह के समय मूंग, चना, किशमिश, बादाम इसको भिगो कर रात में भिगो दे। इसके बाद इसको आप सुबह एक एक बाउल ज़रूर खाएं, क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा मात्रा में प्रोटीन पाया जाता है और ये प्रोटीन का रिच सोर्स होता है। और आप आप ड्राई फ्रूट का सेवन भी भरपूर मात्रा में करें, क्योंकि ड्राई फ्रूट से बेबी का ब्रेन का विकास होता है। इसके बाद आप सीजनल फलों को अपने डाइट में ज़रूर शामिल करें, क्योंकि सीजनल फलों में बहुत भरपूर मात्रा में विटामिन और फाइबर मिलता है। आप केला और एवोकाडो अपने डाइट में ज़रूर शामिल करें, जिससे कि इसमें इसमें फाइबर और विटामिन भरपूर मात्रा में मिलता है, जिससे कि आपके बच्चे का ब्रेन डेवलप होने में बहुत मदद मिलता है। और आप विटामिन सी वाला फल भी खाइए, जैसे कि संतरा, आंवला या फिर और भी, भी जिस फल में विटामिन सी मिले उसको आप सेवन अपने डाइट में ज़रूर करें, यानी सेवन ज़रूर करें। इससे आपके बच्चे का त्वचा और बाल और हड्डी बहुत मजबूत होता है इस फल को खाने से, और आपका इम्यूनिटी भी बूस्ट होता है। इन सब के साथ आपको पानी भी भरपूर मात्रा में पीना है, क्योंकि कभी-कभी डी डिहाइड्रेशन की वजह से भी शिशु का वजन कम हो जाता है और पानी पीती रहें। आपको डॉक्टर ने जो दवाई या पाउडर दिया है उसे भी आप लेती रहें और इस समय आप ज़्यादा आराम करें, क्योंकि भाग दौड़ की वजह से भी विकास में कमी आती है, इसलिए आपको इस समय ज़्यादा आराम करने की ज़रूरत है। और आपको डॉक्टर ने भी बताएगा बताया होगा कि आपको ज़्यादा आराम करना है, आपको भाग दौड़ नहीं करना है, क्योंकि भाग दौड़ करने की वजह से भी शिशु का ग्रोथ अच्छे से नहीं हो पाता है।
इस समय आप अपनों के पास रहें और अपनों के साथ रहें। तो मित्रों, आपको हमारा वीडियो कैसा लगा आप ज़रूर बताइएगा। अगर अच्छा लगे तो कमेंट और सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। मिलते हैं अगले वीडियो, तब तक धन्यवाद। Take care, bye bye.